नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Suman Education hub में। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आरसीएम का जो सेल्फ इनवॉइस होता है उसके लिए, उसको जनरेट करने से रिलेटेड जो टाइम लिमिट है गवर्नमेंट ने डिफाइन कर दिया है। आरसीएम यानी कि reverse charge mechanism. Reverse charge mechanism उस पर एप्लीकेबल होता है। कुछ ऐसी सर्विसेज होती हैं जहाँ पे कि गवर्नमेंट को अगर टैक्स कलेक्ट करने में प्रॉब्लम होती है तो गवर्नमेंट वहाँ पे आरसीएम जो है वो एप्लीकेबल कर देती है। आरसीएम की जो एप्लीकेबिलिटी होती है वो रिसिपिएंट पे होती है। अब आरसीएम का देखिए स्ट्रक्चर मैं आपको यहाँ पे बताती हूँ। एक होता है सप्लायर और एक होता है रिसिपिएंट, यानी कि एक माल सेल करने वाला होता है और एक माल खरीदने वाला होता है। तो जो माल सेल करने वाला है अगर वो अनरजिस्टर्ड है और वो किसी रजिस्टर्ड पार्टी को माल सेल कर रहा है तो इस केस में अगर उस गुड्स एंड सर्विसेज के ऊपर आरसीएम एप्लीकेबल है तो उस केस में जो रिसिपिएंट है यानी कि जो रिसीव करने वाला है गुड्स एंड सर्विसेज को, उनके ऊपर एप्लीकेबिलिटी हो जाती है आरसीएम के अंडर में, रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के अंडर में गवर्नमेंट को वो टैक्स पे करते हैं on the behalf of unregistered supplier से अगर वो माल या फिर सर्विसेज को लेते हैं। पहले क्या होता था कि अ, अभी मैंने आप लोग के साथ पीछे शेयर किया था आरसीएम की जो काफ़ी सारी जो सेल्फ इनवॉइस करनी थी, कुछ लोगों ने नहीं किया था, तो उस, उससे रिलेटेड गवर्नमेंट ने अपडेशन दिया था कि आप ओपनिंग बैलेंस डाल सकते हैं अगर कुछ ऐसे आरसीएम है जो आपने प्रीवियस आरसीएम जो आपने छोड़ दिए थे, अगर वो आप नहीं कर रहे थे तो आप उसको कर सकते हैं ओपनिंग बैलेंस में डाल के और उसको आप क्लेम कर सकते हैं। तो ये जो पीछे का ओल्ड वर्क है वो तो हो ही रहा है, बट अब ये इफेक्टिव में आ जाएगा फर्स्ट नवंबर 2024 से। अब जो आरसीएम की जो इनवॉइस की टाइम लिमिट है, सेल्फ इनवॉइस जो हम जनरेट करते हैं उसकी टाइम लिमिट हो गई है थर्टी डेज़। जब भी आप गुड्स एंड सर्विसेज रिसीव करते हैं अंडर आरसीएम तो आपको विद इन थर्टी डेज़ आपको टैक्स पे कराना है अंडर आरसीएम। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। एक और चैनल है मेरा इंग्लिश लैंग्वेज में, जहाँ पे कि मैं अकाउंटिंग का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में बनाती हूँ एंड, अ, जो भी इंग्लिश का, अ, जो भी अकाउंटिंग का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में सीखना चाहता है उसको अकाउंटिंग का वर्क इंग्लिश लैंग्वेज में मैं सिखाती हूँ। Thank you for watching, keep watching.